नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। जी हाँ, कान में जमी मैल को साफ करने के हम आपको सात घरेलू उपाय बता रहे हैं। कान में वैक्स का जमना एक प्राकृतिक तरीका है शरीर को बचाने का। यह कानों की नली में आने वाली गंदगी और बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है, लेकिन ज़्यादा वैक्स का भर जाना भी ठीक नहीं होता है। इससे कानों में कम सुनाई देने लगता है और कानों में दर्द भी होने लगता है। हमारे कान तब तक ब्लॉक हो जाते हैं जब मैद कठोरता से जम जाती है और वो अपने आप बाहर नहीं निकल पाती है। ऐसे में कई लोग रुई की तीली से या फिर किसी महीन चीज़ से उसे बाहर निकालने की कोशिश करने लगते हैं, जो कि घातक हो सकता है। कानों से मैल को साफ करने का एक सबसे अच्छा तरीका है कि नहाने के बाद कान साफ करें। इससे काफ़ी आसानी होती है क्योंकि नहाने के बाद वैक्स नर्म हो जाती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो लोग बहुत ज़्यादा एयरफोन इत्यादि का प्रयोग करते हैं उनको इसकी ज़्यादा समस्या होती है। आज हम आपको ऐसे आसान से घरेलू तरीके बताएंगे जिसकी मदद से आप कान में जमी मैद यानी कि वैक्स को आराम से बाहर निकाल सकते हैं। आइए बताते हैं आपको। सबसे पहले तो जानते हैं कि कैसे हम जानेंगे कि कान में प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो गई है। तो कान में दर्द होता है, कान भरा भरा सा लगता है, कानों में आवाज़ आना जैसे कुड़कुड़ कुड़कुड़ की इस तरह की आवाज़ आ रही हो कान में, या कानों से कम सुनाई देने लगे। तो आइए उपाय बताते हैं। सबसे पहले आधा कप हल्के गर्म पानी में एक छोटा चम्मच नमक घोल लीजिए, फिर उसमें छोटा सा रुई का टुकड़ा भिगोइए और उसे कानों में निचोड़ दीजिए। कान में पानी अच्छी तरह से चला जाना चाहिए। उसके बाद कान को पलट कर पानी को बाहर निकाल दें, इससे कान साफ हो जाएगा। इसके बाद दूसरा उपाय है हाइड्रोजन पेरोक्साइड और पानी की एक मात्रा लेकर घोल बनाएं। इस बात का ध्यान रखें कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड की मात्रा तीन परसेंट से ज़्यादा ना हो। जी हाँ, ओनली थ्री परसेंट, नहीं तो घातक हो सक नहीं तो घातक हो सकता है। अब इसकी कुछ एक बूंद कान में डाल लीजिए और कान में अच्छी तरह से चली जाने दीजिए। उसके बाद कान को पलटें और बाकी का बचा घोल बाहर निकाल दें। इसके अलावा आप बेबी ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं। आप चाहें तो कान से गंदगी को निकालने के लिए बेबी ऑयल या फिर मिनरल ऑयल की कुछ एक बूंदें कानों में डाल सकते हैं। इसके बाद कान में रुई लगा लें जिससे तेल बाहर ना निकले। तेल कान के वैक्स को मुलायम कर देगा जिससे वह आराम से बाहर निकल आएगा। इसके अलावा एक मात्रा में वाइट विनेगर और अल्कोहल मिलाएं, फिर उसकी कुछ एक बूंदें बंद कानों में डाल लें, इससे भी कान साफ हो जाता है। इसके अलावा ऑलिव ऑयल की दो तीन बूंदें कानों में डालें, इससे कानों की मैद मुलायम हो जाएगी। ऐसा रात को सोने से पहले करें। तीन से चार दिनों तक ऐसा करने से कान बिल्कुल साफ हो जाएगा।
इसके अलावा कानों में थोड़ा सा गर्म पानी डालें और कुछ सेकंड के लिए ऐसे ही छोड़ दें। गर्म मतलब कि आपको गुनगुना पानी डालना है जो कि स्किन बर्दाश्त कर सके, ऐसा नहीं कि बहुत गर्म पानी डाल देना है। इसके बाद इसे बाहर निकाल लेना है। इसके अलावा प्याज को बफा कर उसका रस निकाल लें, ड्रॉपर की मदद से इसकी कुछ एक बूंदें कान में डालें, ये भी आपके लिए बेनिफिशियल साबित होगा। लेकिन इसके साथ साथ कुछ एक सावधानियां बरतना भी बेहद ज़रूरी है। कान बहुत ही सेंसिटिव होता है, इसीलिए जब भी आपको प्रॉब्लम लगे तो कोशिश करें कि आप खुद से ना करें, आप डॉक्टर की सलाह के साथ ये काम करें, यानी कि कानों की सफाई करें। कान में जब भी कुछ प्रॉब्लम लगे तो आप डॉक्टर से परामर्श लें जब भी कोई प्रॉब्लम लगे तो। और अगर आप यूज कर रहे हैं किसी भी चीज़ को कान को साफ़ करने के लिए तो ध्यान रखें कि डीप ना ले जाएं, यानी कि गहराई तक कान में, चाहे कॉटन बड आप ले रहे हों यानी कि एयरबड, या कैसे भी कान की सफाई कर रहे हों, आपको कान के अंदर यानी कि सेंसिटिव पार्ट्स पे नहीं डालना है, नहीं तो आपका कान ख़राब हो सकता है, आपको सुनने में भी प्रॉब्लम हो सकती है, कान में घाव बन सकता है। इसीलिए कभी भी कान में आप नॉर्मली ऐसे क्लीनिंग कर लिया आपने वो चलता है, लेकिन जब भी आपको कुछ मेजर प्रॉब्लम लगे तो डॉक्टर से ज़रूर मिले। ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।